Okay, so confusion ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन कुछ पता नहीं। सॉल्यूशन जो मिला तो साला क्वेश्चन क्या था पता नहीं, क्या आपके साथ भी यही हाल है। तो SPOM ELIGIBILITY CRITERIA अगर आप लोगों को जानना है तो फटाफट पाँच मिनट के अंदर मैं आप लोगों को बता दूँगा, बट उसके पहले do like the video and subscribe, because अगर आप इधर तक पहुँचे हैं SPOM ELIGIBILITY CRITERIA के लिए, then in that case आपको SCPM से रिलेटेड काफी सारा कंटेंट यहाँ पे मिलेगा which will be very helpful. So click on the bell icon so that you get all the notifications time to time from my end. Plus आपको वो IBS paper 6 के लिए भी हेल्पफुल होगा। सो ICAI ने अभी एक, uh, नोटिफिकेशन रिलीज किया था, मैं वो नोटिफिकेशन पे तो नहीं जाऊँगा, बट एक बार खाली आप लोगों को शॉर्ट में बता देता हूँ that what exactly the intent was. अभी भी कुछ चीजें इंस्टीट्यूट ने ओपन रखी है, बट फिर भी जितना हो सकेगा मैं उतना बता रहा हूँ। बाकी आपको और कोई स्पेसिफिक क्वेश्चंस हो then in that case you can ask me in the comment box, I will definitely reply to you to the best of my knowledge. अगर आपने नवंबर 23 में अटेम्प्ट दिया है, भले ही आप क्लियर नहीं हुए, बट आपने नवंबर 23 में CA Final का अटेम्प्ट दिया, एक ग्रुप, दो ग्रुप, एक पेपर, जो भी आपने अगर अटेम्प्ट दिया तो आप दोनों ग्रुप क्लियर हो गए तो आप सीए बन गए होगे, तो आप तो बाहर ही हो गए। एक ग्रुप क्लियर किया और नवंबर मई 24 में दूसरा ग्रुप बाकी था आपका, अब नहीं क्लियर हो पाया तो नवंबर 24 में दे रहे। जो भी सिचुएशन है आपका, क्लियर बिफोर मेंबरशिप, ठीक है। नवंबर 23 में ग्रुप 1 क्लियर था तो आपको लॉ का, अ, एससी अपना लॉ का सेल्फ पेस देने की जरूरत नहीं है। ग्रुप 2 अगर आपने नवंबर 23 में क्लियर किया तो आपको SCPM देने का जरूरत नहीं है। क्लियर है? सो नवंबर 23 में आपने एक भी ग्रुप अगर दे दिया है then in that case अब आपको अगर नव-, नवंबर 24 का एग्जाम देना है तो वो आप जो SPOM का एग्जाम है वो आप मेंबरशिप के पहले क्लियर कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। अगर आपने मई 24 में फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, अभी ये नवंबर 23 एंड उसके पहले वाले जितने भी लोग हैं आप लोग सब इस कैटेगरी में आ गए। तो अब आप देख लो, नवंबर 23 में आपने एग्जाम दिया था, हाँ दिया था। क्या उस एग्जाम में ग्रुप 1 क्लियर हुआ? हाँ, लॉ मत दो। ग्रुप 2 क्लियर हुआ? हाँ, SCPM मत दो। दोनों भी नहीं क्लियर हुआ, कोई बात नहीं, सेट ए सेट बी आपको दोनों देना है। कब? मेंबरशिप एप्लीकेशन के पहले। Done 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 done. मई 24 में सर मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, मैं मई 24 में फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, आपने मई 24 में फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, भले ही ग्रुप 1 आपका क्लियर हुआ हो, ग्रुप 2 क्लियर हुआ हो, दोनों ग्रुप क्लियर हुआ हो, clear your set A set B before membership application. Membership number तो चाहिए आपको, 101% चाहिए, तो आपको उसके मेंबरशिप के एप्लीकेशन के पहले सेट ए सेट बी देना पड़ेगा। अब मई 24 में आपने अटेम्प्ट दिया, ग्रुप 1 क्लियर हो गए, अब आपका नवंबर 24 में अटेम्प्ट ड्यू है, आप बिंदास एग्जाम दो, मेंबरशिप एप्लीकेशन के पहले set A set B clear कर लेना। आपने मई 24 में एग्जाम दिया पहली बार और आपने ग्रुप टू क्लियर किया, कोई बात नहीं, अब आपका ग्रुप वन बचता है नवंबर 24 के लिए, जाओ आप वो बिंदास एग्जाम दो, मेंबरशिप के पहले आप लोग set A set B clear कर लेना। दोनों ग्रुप आपका क्लियर नहीं हुआ है, कोई बात नहीं, नवंबर 24 आप जाओ बिंदास एग्जाम दो, मेंबरशिप के पहले set A set B clear कर लेना, ठीक है। मई 24 में फर्स्ट ग्रुप क्लियर हुआ है तो भी सेट ए सेट बी आपको दोनों देना है, बट कब? मेंबरशिप के पहले, ठीक है। ग्रुप टू भी क्लियर हुआ है आपका मई 24 में तो भी आपको सेट ए सेट बी दोनों देना है, कब? मेंबरशिप अप्लाई करने के पहले। तो इन शॉर्ट मई 24 वाले जिसने भी एग्जाम दिया है वो नवंबर 24 का एग्जाम दे सकते हैं बिंदास। फिर आप लोग मेंबरशिप अप्लाई करने के पहले सेट ए सेट बी दे देना, डन, ओके। अब मेजर जो कंफ्यूजन था वो यही दो लोगों को था। अब इंटर वालों के लिए इंस्टीट्यूट को थोड़ा और क्लैरिटी लाना चाहिए, उसमें इंस्टीट्यूट ने बोला है cleared both groups in old scheme plus practical training आपका हो गया बाय थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, प्लस आपका एडवांस आईटीटी हो गया है, देन आप set A set B before membership दे सकते हैं, but you have to clear this criteria. अगर आपने ये क्राइटेरिया क्लियर नहीं किया है देन इन दैट केस आपको नवंबर 24 का अटेम्प्ट देना है, तो आपको set A B C D clear करना पड़ेगा before October 10। Set C set D का तो I am not sure institute ने पेपर लेना चालू किया है कि नहीं, बट ये क्राइटेरिया आपको अक्टूबर 10 के पहले क्लियर करना पड़ेगा। तो समझो CA Inter वाले कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मई 24 में क्लियर कर दिया और अभी नवंबर 24 में फाइनल आ रहा है, बट उनका ये क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा है, तो उनको set A set B October tenth के पहले जो उनको इंस्टीट्यूट का डेट है वो आपको क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। फिर भी अभी भी आपके दिमाग में अगर कोई भी डाउट है then let me know, I will for sure clear it by talking it to the concern person in the institute. Probably जरूरत पड़ा तो बीओएस चेयरमैन के साथ भी बात कर लेंगे अपन, कोई टेंशन नहीं है। कमेंट में आपके क्वेश्चंस दे देना, will put it to him through the mail, I am in touch with him, मैं आप लोग का डेफिनेटली इशू रिजॉल्व करवा दूंगा। Hasta la vista, keep smiling, stay subscribed and stay connected. Thank you so much. And also one more thing, अगर आपका SPOM का अब एग्जाम ड्यू है देन इन दैट केस आपके लिए मैंने मेरी वेबसाइट के ऊपर कुछ फ्री टेस्ट बनाए हैं एंड एससीपीएम का अगर आपको फास्ट ट्रैक लेना है या कोई बैच लेना है तो भी वो अवेलेबल है। तो आप ये क्या करोगे पता है, ये आप अगर समझो फ्री टेस्ट में जाते हो CA Final, तो आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज मिल जाएगा, पेड टेस्ट सीरीज भी है इनकेस आपका नवंबर 24 में 25 जब भी अटेम्प्ट ड्यू है, तो अगर आपको एग्जाम देना है इंस्टीट्यूट का मेन एग्जाम के पहले, all of that is available. ये देखो इधर MCQ test for set A set B, फ्री ऑफ कॉस्ट। और अगर आपको और डिटेल्ड वाले अच्छी तरह वाले एग्जाम देने हैं, that is also available. बाकी अगर AFM आपका बाकी है, then definitely you should join my master class to get a very good grip on the same. ये है हमारे डिटेल टेस्ट, तो ये भी अगर आपको देना है कोई भी सब्जेक्ट है, F R A F M D T I D T, definitely that is also available for you. Thank you, keep smiling, but at least please without fail ये फ्री टेस्ट तो दे ही देना भाई, आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। क्या बोलते हो, है कि नहीं? फ्री में। चलो थैंक यू। इसका लिंक नीचे दे रहा हूं, देखो कमेंट में आपको दिखेगा। टेलीग्राम चैनल पे एससीपीएम के मेरे बहुत सारे वीडियोस और नोट्स हैं, एंड टेलीग्राम चैनल पे ही इसका भी आपको लिंक दे रहा हूं, क्लिक करो। आई मीन नीचे कमेंट बॉक्स पे इसका भी लिंक दे रहा हूं, वेबसाइट का भी, क्लिक करो, मजे करो।